जैगवार जिसे शिकारियों का सिकार करने के लिए भी जना लेता है। ये पानी में रहने वाले खुंखार से खुंखार मगर मच का भी शिकार आसानी से कर लेते हैं। और गाइस अगर हम बात करें जंगल कराजा शेर जिसे जंगल का हर एक जानवर खौफ खाता है इसकी एक दहाड ही पूरे जंगल को अपने होने का अहसास करा देती है तो दोस्तों इस वीडियो के पर लास सक्षा ज़र दखेगा क्योंकि आपको इस वीडियो में लौन और जागवर के बारे में रोच्यक जनकारी मिलने वाला है यलिए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो के स्टार्ट करते हैं से दोस्तों एक वैस के लौन का वजन करीब 190 किलो से लेके 300 किलो तक का होता है और वह हम बात करें इसके लंबाई की तो एक वयस के मेल लोयन का लंबाई करीब 1.7 मिटर से लेके 2.5 मिनिटर तक का होता है और गाईज अगर हम बात करें एक फीमेल लोयन यान एक शेर ने की तो इसका वज़न करीब 120 किलो से लेके 200 किलो तक का होता है और उनके लंबाई करीब 1.1 मिटर से लेके 1.5 मिटर तक का होता है और दोस्त अगर हम शेर की बात कर रहे हैं तो इसका जबड़ा कैसे पीछे हो सकता है तो गाइस एक शेर का बाइट फोर्स करीब 640 PSI तक का होता है और दोस्त अगर हम बात करें शेर के स्पीट की तो एक वयश के शेर की स्पीड होती है करीब 80 किलम्डर पर आवर तो दोस्त अगर हम बात करें एक शेर के जीवनकार याने उसके उम्र की तो एक शेर मैक्सिमुम करीब 15-25 साल तक जीवित रहता है और दोस्त अगर हम बात करें शेर के स्पीड नाम तो एक शेर का स्पीड नाम होता है पैंथेरा लियो और गाईज अगर हम बात करें शेर की च्छलांग यानि लॉयन की च्छलांग की यानि ये ग्रूप बनाके रहना पसंद करते हैं और गाईज के पर जानते हैं कि एक नॉर्मल लॉयन की ग्रूप में कितने शेर या शेर निया होती हैं गाईज एक नॉर्मल गृप में दो लॉयन से लेके चालिस लॉयन तक होते हैं सूँ दोस्तों जयसे क्यम से लोग जानते हैं कि यक शेर कार्णी वेरास यानि एक मांसा हरी जीव होता है और गाईस के पर जानते हैं एक शेर एक दिन में कितना किलो मीट यानि कितना मांस खाता है और गाईस के पर जानते हैं एक वेज के शेर की दहार करीब-करीब आट से दस किलो मीटर दूर तक सुनाई देती है So, friends, ये था लॉर्न के बारे में कुछ amazing and interesting knowledge तो चलो दोस्तों अब हम कुछ जागवार के बारे में भी जान लेते हैं तो चलो फ्रेंट्स सबसे पहले हम एक जागवार के बारे में जान लेते हैं तो एक वयस्क यानि एक मेल जागवार के वदन करीब 100 किलो से लेके 1.500 किलो तक होता है और इसके लंबाई करीब 1.85 मिलिट तक की होती है यानि करीब 6 feet और अगर हम बात करें वैसक फीमिल जैगवार की तो इसका वजन करीब 90 किलो से लेके 100 किलो तक का होता है और गाइज इसके लंबाई करीब 1.3 मिलिट तक की होती है और फ्रेंट्स अगर हम बात करें इसके बाइट फोर्स की तो एक जैगवर का बाइट फोर्स शेर से भी कई गुन जादा होता है तक जैगवर का बाइट फोर्स बार्स पियसाई तक का होता है और दोस्तों अगर हम बात करें जैगवर के स्पीड की तक जैगवर के स्पीड भी शेड जितने ही होती है यानि एक जैगवर भी 80 कृमड़ पर आओर की स्पीड से आसानी से भाग सकता है लेकिन फ्रेंट्स जैगवर शेड से काफ सदफ उड़तीला होता है और ये आसानी से काफी देर तक इस स्पीड से भाग सकते हैं और फ्रेंट्स अगर हम बात करें एक जैगवर के जीवनकाल यानि उसके लाइफ स्पैम की तक जैगवर करीब 12 से 15 साल तक जीवित रहते हैं और फ्रेंट्स जैगवर का सिरिक नाम पैंथेरा अउन का होता है चले फ्रेंट्स अभम जान लेता है एक जैगवर कितने दूर तक और कितने उचाही तक कूट सकते हैं एक जैगवर करीब करीब 15 से 20 वीट दूर तक च्छलांग आसानी से लगा सकता है और एक जैगवार करीब 10 विट ऊची छहलांग आसानी से लगा सकता है और फ्रेंट्स के कैप जानते हैं एक जैगवार शोशल एनिमल नहीं होता है इसे अकेला ही रहना पसंद होता है और इसलिए ये अकेले ही अपना पुरा जीवन काल बितार देते हैं और गैस के पर जानते हैं एक जैगवार एक दिन में कितना मीट खाता है और दोस्तों एक जैगवार करीब एक दिन में 1.5 kg मीट खाता है तो गाइज ये था लॉन और जैगवर के बारे में पुछ अमेजिंग अंट्रस्टिंग नॉलेज और अगर आपको ये नॉलेज अच्छी लगी हो तो फिटो को लैक कर देज़ेगा तो कि आपके एक लैक से हमें काफी तदा मोटिवेशन मिलता है और दोस्तों अगर आपको फ्यूचर में भी ऐसे ही अमेजिंग अमेजिंग वीडियो लगातार देखने हो सब्सक्राइब करके बेल एकन को प्रेस कर देज़ेगा घ्याब को चैनल पे ऐसी वीडियो लगातार देखने को मिलते हैं सो गाइज मिलन किसी अगली इंटरस्टिंग अमेजिंग वीडियो में